आप जानते ही हैं कि भगवान शनी के तंडव से हर कोई खौप में आज़ाता है आज भी शनी देव की कहानी सुनकर उनके भगतों की रूह का अपने लगती है हिंदुधर में आज भी भगवान शनी को काफी क्रोध वाले देव के रूप में पूजा जाता है लेकिन ऐसा ही नहीं है कि शनी हमेशा किसी को परेशान ही करें बलकि ये मन चाहा फल भी देते हैं बताते चलें अब बेहद ही शुब से योग बन रहा है जिसमें शनी महराज और बजरंग वली एक साथ आ गए है जी हां काफी लंबे समय बाद इन दोनों देवताओं का मिलन हुआ है इस मिलन में ये काफी जादा कुछ राशी के लिए शुब फल परदान करने वाले हैं जोतिश के गुरू बता रहे हैं कि काफी लंबे समय बाद ये संयोग बना है कि दोनों देवताओं दोनों महराज एक साथ मिलकर किसी राशी का उद्धार करेंगे तो आपको बताते हैं आखिर कौन सी हैं वो दो राशी जिनकी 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 दस्तक देने वाले हैं और उनको लाभ जरूर होने वाला है कई बड़ी खुश खबरी भी इनको मिलने के योग दिखा रहा है तो आईए जामते हैं और नजर डालते हैं कौन सी है वो राशियां मेश राशी आपको बता दें शनिदेव और हनुमान बाबा एक साथ मिलकर इस राशी की लोगों का जीवन बदलने वाले हैं आपके घर में धनका बंडार भी हो सकता है आज आपका रवया घर पर लोगों की दिलों को चोट पहुंचा सकता है लिकिन आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं करना है सब की साथ आपको अच्छे से संभंध बना कर चलने होंगे आपके घर परिवार में भी खोश्यां इसी के चलते आएंगी वरना घर में कलेश भी हो सकती है मीन राशी के जातकों के लिए शनीदेव रहनमान बाबा का अदबुत लाब मिलने वाला है इस राशी के लोगों के जीवन में काफी कुछ अब नया जरूर होगा आपको हट परकार की सुख सुबधा आसानी से प्राफ्ट हो जाएगी अब इनको किसी भी परकार की चिंता नहीं करने होगी समाज आपका सम्मान करेगा आपके जीवन में लाब जरूर होगा फायदा होने के भी विशेश योग बने हुए है नेक्स्ट नाइन स्परिच्छल से आकाश की रिपोर्ट